हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं फॉर इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स बीएससी स्टूडेंट। मैं आपको बताना चाहता हूं कि real analysis पे मैंने काफ़ी सारे वीडियोस अपलोड किए हैं, यहाँ पे जो आई पे यहाँ पे जाके देख सकते हैं। और मैंने अभी mean value theorem पे rolles mean value theorem है, then Lagrange mean value theorem है, इनके प्रूफ और इन पे बेस्ड कुछ क्वेश्चंस मैंने आपके सामने लिए हैं। आज मैं आपके सामने बताने वाला हूं कोची mean value theorem, जिसका प्रूफ एंड उस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस आपके सामने डिस्कस करूंगा। तो प्रीवियस जो क्वेश्चन है रोल्स और लैग्रांज mean value theorem पे, वो आप आई पे जाके देख लीजिए, ये आपको बहुत अच्छा समझ में आएगा। तो स्टूडेंट आज हम आपके सामने डिस्कस करेंगे कोची mean value theorem पे बेस्ट कुछ क्वेश्चंस और उसका प्रूफ, राइट। तो कोची mean value theorem बोलती क्या है, ध्यान दीजिए। अगर हमारे पास यहाँ पे कोई भी क्वेश्चन दे रखा है, आ, कोई भी मतलब फंक्शन दे रखा है F x and g x, यहाँ पे दो फंक्शन होते हैं। नॉर्मली लैग्रांज और rolles theorem होती है, वहां पे एक ही फंक्शन होता है, पर यहाँ पे दो फंक्शन होते हैं f x and g x, right, है ना। फंक्शन, ये दोनों फंक्शन जो है ये कंटिन्यूस इंटर, इंटरवल मतलब क्लोज इंटरवल ए बी में कंटिन्यूस होने चाहिए, ओपन इंटरवल ए बी में क्या होना चाहिए, डिफरेंशिएबल होने चाहिए। तो एक ऐसा पॉइंट सी इस इंटरवल ए बी में एग्जिस्ट करेगा, है ना, जहां पर f dash c upon g dash c is equal to f b minus f a upon g b minus g a. इसमें मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर आपको लैग्रांज mean value theorem यहाँ पे एडे पे जाके देख लेना, आपको बताना चाहता हूं कि लैग्रांज mean value theorem हमारे पास क्या होती है, अगर एफ और जी दो अलग अलग फंक्शन के लिए हम लगाएं तो हमारे पास ये होती है कि f dash c is equal to, हम ये जानते हैं कि f b minus f a upon b minus a होती है, और जी डैश सी जो होती है हमारे पास वो होती है G B minus g a, मतलब अगर जी फंक्शन के लिए लगाएंगे, है ना, divided by b minus a, और इन दोनों को अगर डिवाइड कर दें तो ये टर्म से ये टर्म कैंसिल हो जाती है, तो हमारे पास f dash c upon g dash c is equal to ये हो जाती है हमारे पास f b minus f a upon g b minus g a. Ultimately ये यही हमारे पास क्या हो जाती है, कोची mean value theorem हो जाती है। दो फंक्शन के लिए बात हो रही है यहाँ पे, है ना, तो इस तरह से यहाँ पे होता है। पर अब इसका प्रूफ जो है वो कैसे हम करते हैं, तो इसका जो प्रूफ है बिल्कुल लैग्रांज थ्योरम जैसा ही होता है। यहाँ पे हम क्या करेंगे, बस एक कंडीशन होती है कि जीबी माइनस जी एस क्या होना चाहिए, नॉट इक्वल टू जीरो, क्योंकि अगर ये बराबर जीरो हो गया तो फिर ये इनफाइनाइट हो जाएगा, डज नॉट एग्जिस्ट होगा, राइट। तो मतलब यहाँ पे जो फंक्शन होना चाहिए इसका derivative not equal to zero होना चाहिए and GB minus g is not equal to zero होना चाहिए। अब बात करेंगे, हम एक फंक्शन कंसीडर करते हैं f x is equal to capital F x is equal to small f x plus a g x. इसमें ऐसा कैसा फंक्शन हमने लैग्रांज मेथड में कंसीडर किया था, पर वहां पे ए एक्स लिया था, है ना, f x plus a x लिया था, राइट। अब यहाँ पे हमने f x plus a g x ले लिया, क्लियर है। अब इसमें हम जानते हैं कि ये फंक्शन जो है ये हमारे पास दोनों एफ एक्स और जी एक्स हमारे पास यहाँ पे क्या एक पॉलिनोमियल है और अल्टीमेटली ये हमारे पास क्या होगा, कंटिन्यूअस भी होगा और डिफरेंशिएबल भी होगा, राइट। अगर ये कंटिन्यूअस और डिफरेंशिएबल है इस ए बी इंटरवल के अंदर, तो हम जानते हैं कि यहाँ पे Cauchy mean value sorry Rolle's mean value theorem यहाँ पे क्या करती है, सेटिस्फाई करती है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर दोनों पॉइंट ए और बी के अंदर, है ना, ए और बी के अंदर ये फंक्शन क्लोज भी क्लोज के अंदर कंटिन्यूअस है और ये फंक्शन जो है ये डिफरेंशिएबल भी है, तो इस वाले केस इसका मतलब ये हुआ कि इनके जो एंड पॉइंट्स है यहाँ पे फंक्शन की वैल्यू क्या होनी चाहिए, बराबर होनी चाहिए, राइट। मतलब ये हुआ कि ये अगर फंक्शन एफ एक्स है, मतलब ये होना चाहिए कि capital F A is equal to capital F B बराबर होना चाहिए। एंड एक और हमारे पास कंडीशन होती है कि एफ डैश सी हमारे पास क्या होता है, जीरो होता है ना, इन दोनों से हमारा काम हो जाएगा। तो इसमें F A is equal to F B, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये आएगा हमारे पास F A plus A G A is equal to, यहाँ पे आएगा हमारे पास F B plus A G B. इसमें ये हम क्या करेंगे, इसको उधर ले लीजिए, इसको उधर ले लीजिए, है ना, या आप इसको उधर ले आइए, तो मैं क्या करता हूँ ए कॉमन निकाल देता हूँ, तो ये आएगा हमारे पास G A minus G B divided, ये उधर गया तो ये हो जाएगा हमारे पास F B minus F A. इसमें यहाँ पे क्या करते हैं, माइनस कॉमन निकाल देते हैं, ये minus A is equal to हो जाएगा हमारे पास F B minus F A divided by, minus common लिया तो ये हो जाएगा G B minus G A, right. ये हमने यहाँ पे इसकी ए की वैल्यू निकाल दी है ना, मतलब माइनस ए आ गया, राइट। अब हम जानते हैं कि ये बराबर होगा, तो देन एक ऐसा पॉइंट सी इस क्लोज इंटरवल या ओपन इंटरवल ए बी में एग्जिस्ट करेगा जहां पर इसका डेरिवेटिव क्या हो जाए, जीरो हो जाए। तो इसमें ये हमारे पास है, इसका हम डेरिवेटिव लेते हैं, तो इसमें क्या आएगा यहाँ पे एफ डैश और एक्स की जगह सी रखेंगे plus a g dash c is equal to zero हो जाएगा। तो इसमें यहाँ पे हमारे पास क्या होगा, F dash c is equal to, हम जानते हैं इसकी वैल्यू बराबर हम जीरो रखते हैं और हमारे पास यहाँ पे जो ए की वैल्यू ये आ रही है, राइट। तो हमारे पास यहाँ पे क्या होगा इसमें f dash c is equal to ये हो जाएगा माइनस का a into g dash c हो जाएगा। इसमें जी डैश सी को डिवाइड कर दीजिए तो f dash c upon g dash c, और ये माइनस का ए आ रहा है यहाँ पे और माइनस ए की वैल्यू ये आ रही है, तो इसमें हम ये वैल्यू रख सकते हैं f b minus f a upon b G B minus G A. इस तरह से हम इस थ्योरम को यहाँ पे बहुत इजीली प्रूव कर सकते हैं, राइट। तो जो हमारे पास कोची मीन वैल्यू थ्योरम होती है उसको अल्टीमेटली रोल्स वाले कंसेप्ट से हम प्रूव करते हैं, बस यहाँ पे दो फंक्शन लेते हैं, क्लियर, और आपको ये एज्यूम करना पड़ेगा। तो यही मैंने यहाँ पे समझाने की कोशिश करी है। ये माइनस ए की वैल्यू आ गई, देन स्टूडेंट हम f x and g x continuous है, तो ये rolles theorem हम जानते हैं कि ऐसा सी पॉइंट इस ओपन इंटरवल ए बी में एग्जिस्ट करेगा जहां पर इसका डेरिवेटिव जीरो होगा। हम जानते हैं कि जो एफ एक्स था हमारे पास वो क्या था, कैपिटल एफ एक्स की जो वैल्यू थी वो थी हमारे पास small f x plus a g x था, तो इसका हम डेरिवेटिव लेंगे तो इसमें यहाँ पे हमारे पास f dash capital X is equal to f dash small x plus a g dash small x आएगा, राइट।
देन यहाँ पे एक्स की जगह सी रख देंगे तो ये आ जाएगा। देन स्टूडेंट यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे माइनस ए की वैल्यू ये ये उठा के रखेंगे एंड then simplify करेंगे तो हमारा थ्योरम का प्रूफ आ जाता है, राइट। तो इस तरह से इस थ्योरम को हम यहाँ पे प्रूव करते हैं। इसमें इस पे बेस्ट क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछे जाते हैं और बहुत अच्छे क्वेश्चन आते हैं। बस यहाँ पे दो फंक्शन दिए होंगे। अब आप बोलोगे सर हमें कैसे पता पड़ेगा यहाँ पे कोची मीन वैल्यू थ्योरम लगानी है या कौन सी लगानी है, तो जब दो फंक्शन दिए हुए तो ऑब्वियसली हमारे पास यहाँ पे कोची मीन वैल्यू थ्योरम लगी, right. So following pair of the function value of xi of the Cauchy's mean value theorem in the interval a b f x and g x. तो हमें यहाँ पे सबसे पहले हम जानते हैं कि जो e की पावर x और e की पावर माइनस एक्स है ये कंटिन्यूअस भी होता है और डिफरेंशिएबल भी होता है। अगर ऐसा है तो हम जानते हैं f b minus f a upon g b phi b, यहाँ पे दो फंक्शन लिए, phi b minus phi a is equal to f dash xi upon g dash xi. इसमें यहाँ पे क्या करेंगे, ये हमारे पास फंक्शन है तो जहाँ पर भी सॉरी जहाँ पर भी एक्स है, जहाँ पर भी यहाँ पे एक्स है वहाँ पे ए रखेंगे तो ई की पावर सॉरी यहाँ पे बी रखेंगे तो ई की पावर बी माइनस ई की पावर ये ई की पावर ए आ जाएगा यहाँ पे divided by f phi phi b minus phi a, तो ये हमारे पास फाइव है, इसकी जगह ई की पावर माइनस बी माइनस ई की पावर है और इसमें ये डेरिवेटिव है तो हम जानते हैं इसका जो डेरिवेटिव होगा वो ई की पावर है एक्स ही आएगा और इसमें इसका जो डेरिवेटिव होगा फाइव डैश एक्स वो आएगा माइनस ई की पावर माइनस एक्स। तो यहाँ पे हम जाई रखेंगे तो ये ई की पावर जाई हो जाएगा और ये माइनस ई की पावर माइनस जाई हो जाएगा, राइट। इसमें ई की पावर माइनस आई को ऊपर ले जाइए तो ये हो जाएगा हमारे पास माइनस ई की पावर टू जाई हो जाएगा और यहाँ पे वन अपॉन इसको आप क्या करेंगे, जैसे इस टर्म है तो इस टर्म को हम क्या लिखेंगे, जैसे मैं इसको लिखूं तो e की पावर b माइनस ई की पावर a अपॉन ये आएगा वन अपॉन ई की power b minus one upon e की पावर ए। अब इसका एलसीएम लेंगे तो इसमें एलसीएम लेंगे यहाँ पे, तो इसको मैं आगे अगली वाले स्टेप में बताता हूँ। यहाँ पे जब इसका हम एलसीएम लेंगे तो ये हमारे पास e की पावर a माइनस ई की पावर b ऐसा आ जाएगा और e की पावर a e की पावर b ये ऊपर जाके ऐसा चला जाएगा। इसमें देखो यहाँ से ये दोनों टर्म ये दोनों हमारे पास सेम ही है, बस यहाँ पे माइनस कॉमन आ रहा है, इसमें यहाँ से माइनस कॉमन आ रहा है तो जब इसको कैंसिल करेंगे तो माइनस आगे आ जाएगा और ई की पावर ए ई की पावर बी तो ई की पावर ए प्लस बी हो जाएगा, है ना। देन हमारे पास ये माइनस ई की पावर टू चाहिए तो ये माइनस एक्चुअली ये तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा और हम जानते हैं पावर दोनों क्या हो जाएगी, इक्वल हो जाएगी। तो a plus b is equal to two xi, तो जाई इज इक्वल टू हमारे पास क्या हो जाएगा, ए प्लस बी होगा। और ऑब्वियसली ये जो पॉइंट आ रहा है ये इस ओपन इंटरवल ए बी के अंदर ही आ रहा है, मतलब यहाँ पे कोची मीन वैल्यू थ्योरम यहाँ पे क्या कर सकते हैं हम अप्लाई कर सकते हैं। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को यहाँ पे हम सॉल्व करते हैं। इसमें नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन, और अगला क्वेश्चन भी कोची मीन वैल्यू थ्योरम पे ही है। By the Cauchy mean value theorem the following pair f x and g x हमारे पास दो दे रखे हैं, then show that c is a geometric mean of a b. यहाँ पे जो सी जो पॉइंट आएगा जो ए बी ओपन इंटरवल के अंदर आएगा वो इसका क्या होगा, ज्योमेट्रिक मीन होगा, राइट। तो इसमें हमारे पास ये दो फंक्शन दे रखे हैं, ऑब्वियसली ये दोनों फंक्शन कंटिन्यूअस भी है और हमारे पास डिफरेंशिएबल भी है ए बी इंटरवल के अंदर, राइट, है ना। तो इसमें इसका डेरिवेटिव निकालेंगे तो ये एफ एक्स हमारे पास, तो इसका जो डेरिवेटिव आएगा वो एफ डैश एक्स आएगा, राइट। तो वो हमारे पास रूट एक्स है तो one upon two root x हो जाएगा, इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं।
जी एक्स हमारे पास वन अपॉन रूट एक्स है, तो इसमें इसका जो डेरिवेटिव होता है एक्चुअली हम जी एक्स को हम ऐसा लिख सकते हैं, g x is equal to x power minus one by two, और ये माइनस वन बाई टू आएगा माइनस थ्री बाई टू हो जाएगा, तो ये हमारा डेरिवेटिव हो जाएगा। क्लियर है। अब हम जानते हैं इसकी जो थ्योरम होती है वो क्या होती है स्टूडेंट, इसकी थ्योरम होती है मतलब जो कोची मीन वैल्यू थ्योरम क्या बोलती है, G B minus F B minus F A upon G B minus G A is equal to F dash C upon G dash C. तो मैं इसको यहाँ कर देता हूँ। तो सुन देखिए यहाँ पे क्या करेंगे, ये आएगा रूट, हमारे पास पॉइंट क्या दे रखे हैं, पॉइंट हमें ए और बी दे रखे हैं, तो क्या होगा सुनिए यहाँ पे देखिए आप, root B minus root A divided by ये आएगा हमारे पास one upon root B minus one upon root A is equal to, इसमें ये हमारे पास क्या आएगा एफ डैश सी, तो ये हमारे पास एफ एक्स है, इसका डेरिवेटिव ये आ रहा है, राइट। तो हम इसका डेरिवेटिव निकाल, जहां पर भी एक्स है वहां सी रख देंगे, ये एक्स की जगह सी रखेंगे तो इसका डेरिवेटिव ये आ रहा है और इसका डेरिवेटिव ये आ रहा है, तो ये वैल्यू रखेंगे तो ये आएगा हमारे पास वन बाई टू सी की पावर माइनस वन बाई टू, और इसमें ये आएगा हमारे पास माइनस का वन बाई टू, ये आएगा सी की power minus three by two. Clear है। इसमें हम यहाँ पे वही एलसीएम लेंगे यहाँ पे, तो ये आएगा बी माइनस रूट बी, और यहाँ पे एलसीएम लेंगे तो आएगा root A minus root B upon ये आएगा रूट ए रूट बी, है ना। इसमें यहाँ पे क्या करेंगे, वन बाई टू से वन बाई टू तो एक बार कैंसिल हो गया आपके पास, और सी वन बाई ऊपर जाएगी पावर, तो इसमें हो जाएगा सी पावर हमारे पास ये थ्री बाई टू है और ये वन बाई टू, तो I think C power one हो जाएगा हमारे पास यहाँ पे, है ना, क्योंकि माइनस थ्री बाई टू ऊपर जाएगी प्लस थ्री बाई टू हो जाएगी एंड वन बाई टू इसमें ऐड होगा, राइट। इसमें देखो ये टर्म हमारे पास कैंसिल हो रही, तो आगे माइनस कॉमन आया, तो पहले मैं इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेता हूँ। ये हो जाएगा root B minus root A, और ये जो टर्म थी root A into root B ऊपर चला गया, और यहाँ से माइनस कॉमन लेना है तो इसमें ये आएगा root B minus root A, right, is equal to इसमें आएगा माइनस का सी। ना हम जानते हैं ये टर्म से ये टर्म कैंसिल हो रही है, इसमें माइनस माइनस भी हट गया, तो सी इज इक्वल टू हमारे पास क्या होगा रूट ए रूट बी, इसको हम लिख सकते हैं रूट ए बी, और ये इसका क्या होता है ज्योमेट्रिक मीन होता है, that is C square is equal to A B या C is equal to root A B. तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को हम यहाँ वही मैंने आपको समझाया यहाँ पे, इसी तरीके से इसको हम यहाँ पे ऐसे प्रूव कर सकते हैं। So C is a geometric mean of A B, right. तो ऐसे इस क्वेश्चन को बहुत इजीली हम प्रूव कर सकते हैं। सो स्टूडेंट मुझे लगता है कि जो कोची मीन वैल्यू थ्योरम है इसका प्रूफ आपको समझ में आया होगा। इसके बाद मैं आपके सामने लेने वाला हूँ Riemann integration, and Riemann integration में काफी सारे कंसेप्ट वो हम डिस्कस करेंगे, देन यूनिफॉर्म कन्वर्जेंस एंड काफी सारी चीजें जो आगे मैं लेने वाला हूँ वो real analysis में बहुत सारा कंसेप्ट आपके सामने पढ़ाने वाला हूँ। सो बने रहिए मेरे साथ, और लास्ट में मेरे वीडियो ये देख सकते हैं। सुनिए मेरा नया चैनल जहां पर जनरल एप्टीट्यूड की वीडियोस अपलोड किए वो आप देख सकते हैं। सुनिए मेरा पुराना चैनल जहां पर आप हायर मैथ्स की वीडियोस देख सकते हैं, और ये दोनों मेरे चैनल है, इन दोनों का आप देख सकते हैं। और सुनिए real analysis की पूरी प्लेलिस्ट है जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। So thank you so much for watching me. Like करिए, शेयर करिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके रखिए सो that कि आने वाले क्लासेस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।